Welcome to new lesson, इस lesson में मैं आपसे बात करूँगा कि कैसे आप Google Ads tracking कर सकते हो, right, मतलब हम कैसे track कर सकते हैं, कि किस एड से कैसी performance आ रही है, कौन सी एड कैसे काम कर रही है, ये सारी चीजे हम कैसे कर सकते हैं तो ये मैं समझाऊँगा आपको दो पार्ट्स के अंदर ताकि आप कन्फ्यूज ना हो और आपको चीज़े क्लियरली समझाएं देखो गूगल एड्स ट्रेक करने के दो तरीके होते हैं मैं आप एक गूगल सर्च एड्स की बात कर रहा हूं नंबर वन आप ट्रेकिंग करो थ्रूग गूगल एनलेटिक्स और दूसरा थ्रूग गूगल एड्स अब जैसा आपको पता है कि जो गूगल एनलेटिक्स है वो भी गूगल का ही प्लैट्फॉर्म है और गूगल एनलेटिक्स यूज़ भी हम किस चीज़ के लिए करते हैं तो गूगल एनलेटिक्स का यूज करते हैं हम ट्रैकिंग एक्टिविटीज के लिए राइट तो हम क्या कर सकते हैं हम अपने गूगल एड्स को Google Analytics के साथ integrate कर सकते हैं हमें क्या काम करना पड़ेगा पहले Google Analytics को अपनी website पे install करना पड़ेगा और then Google Analytics को Google Ads के साथ integrate करना पड़ेगा इससे हम अपनी Google Ads को track कर सकते हैं प्लस हम सारा data अपना कहां देख सकते हैं इन Google Analytics, तो अब आपको करना क्या है, आप देखो यहाँ पे मैं हूँ, Google Ads के अंदर, तो सबसे पहले हमें एक नया Google Analytics अकाउंट बनाना है, अभी हम क्या चीछ सीख रहे हैं, हम सीख रहे हैं कि कैसे हम Google Ads को track कर सकते हैं, using Google Analytics, कल के lesson में हम सीखेंगे through Google Ads itself, ठीक है, तो सबसे पहले मैं Google Analytics पे अकाउंट बनाऊंगा, तो मैं गया analytics.google.com पे, और यहाँ पे sign up का option आ रहा है, तो मैंने किया sign up, अब मेरे इस अकाउंट का नाम पूछ रहा है, तो यह रही मेरी website, जो मैं use कर रहा हूं, एक dummy website है, जिसका नाम है softb2, right, तो यह softb2 copy किया, और लिख दिया हमने softb2, और यह सब आप छोड़ दो, और यह ऐसे ही कर दो next, हम कहां लगा रहे हैं, वेब पे, तो हम यह लेंगे web, और हम कर देंगे next, और देन पूछ रहा है website का नाम, मैं softb2 लिख देता हूं, देन website का URL, हमारी website जो है, वो HTTPS है, तो हम इसको करेंगे HTTPS, और link यहां कर देंगे copy, देन यह पूछ रहा है, industry select करने के लिए, तो हमारी website है e-commerce, तो अब देखो है, आपर कुछ shopping का है, यह shopping का है, यह ले देते हैं shopping, reporting times on US है, तो इसको कर देते हैं India, और इसको कर देते हैं create, और यह United States है, इसको change करके कर दो India, और इसे कर दो accept, और इसे भी कर दो accept, और इसे कर कर दो I accept, इसे कर दो no thanks, अब यह tracking code आ गया, जो हमें अपनी website पे लगाना है, ठीक है, इस tracking code को हमें कहां लगाना है, अपनी website के अंदर, ठीक है, तो इसे अब हम अपनी website पे लगाने के लिए use करेंगे google tag manager, right, तो सबसे पहले मैं tag manager पे जाके, हम क्या use कर रहे है, google tag manager, तो सबसे पहले मैं tag manager को अपनी website पे लगाऊंगा, right, तो देख सकते हूं, यहाँ पे tag manager में एक account अल्रेडी मैंने बना रखा है, अब मैं करता हूं create account, और एक नया account बनाता हूं, softb2.com, और यह मैं करता हूं, इंड और web कर देते हैं, और इधर कर देते हैं create, इसको कर देते हैं accept, और इसको कर देते हैं yes, और यह कुछ code आ गया, इसे हमें लगाना है अपने website में, right, तो अब हम जाएंगे अपने website में, हम जाएंगे appearance में, अब देखो editor वाला यहाँ पे option नहीं आ रहा, for some reason, तो हम क्या करें हम जाते हैं appearance में, sorry, plugins में और एक नया plugin install करते हैं, ठीक है, एक नया plugin install करते हैं, हम सर्च करेंगे google plugin, sorry, अपने wordpress के plugins में जाके google tag manager, right, क्या सर्च करेंगे google tag manager, एक बार यह page load हो जाए, वहाँ जाते हैं जी, plugins, add new, इसको load होने देते हैं, अब यह जो code है, आप देख सकतो, यह कहां पर लिखावा है, यह कहा रहा था, head पर लगाने के लिए, body पर लगाने के लिए, बट क्योंकि यहां पर edit वाला option नहीं आ रहा, एडिटर के यहां पर option आता है, I am not sure why that option is not coming, तो अब मैं क्या करूँगा, मैं एक plugin try करूँगा, एक plugin यूज करूँगा, जिसका नाम है google tag manager, और उस plugin में में मेरे को क्या करना है, इसे close करते हैं, उस plugin में में मेरे को यह वाली id जो देख रहे हैं आप, gtm id, यह gtm id मेरे को लिखनी है, और इस id को लिखके, then मेरी website पे google tag manager लग जाएगा, जब मेरी website पे google tag manager लग जाएगा, then मैं google tag manager के अंदर जाके, एक नया tag बनाऊंगा, google analytics का, right, एक नया tag बनाऊंगा, google analytics का, और वहाँ से फिर मैं google analytics को install कर दूँगा, इसको एक बार रीफरेश करते हैं, दुबारा देखते हैं, हम चलता है कि नहीं, शाद कुछ होस्टिंग के साइड पेरर है, वेब साइट इसलिए डाउन हो रही है, connection time doubt अब देख सकते हो लिखावा है, so कुछ होस्टिंग की error है, so what can we do, हमें वेटी करना पड़ेगा बस, ताकि यह fix हो जाए, जब तक हम Google Analytics लगाते हैं, तब तक हम एक काम कर लेते हैं, हम Google Analytics और AdWords इन दोनों को link कर देते हैं, right, Google Analytics और AdWords को हम link कर देते हैं, एक बार मैं तो यहां पर हम जाते हैं वापस, आपको इधर जाना है, Admin के अंदर, और then आप जोरा नीची आओगे तो देखो आपके पास यह option आएगा, Google Ads Linking, alright, तो Google Ads Linking को click करो, और यह Add Account सेलेक्ट करो, और इसको करो continue, और यहां पर आप नाम दे दो, ठीक है, नाम दे दो, अपनी website का नाम दे दो, Soft B2 और इसको यहां से कर दो on, और यह Auto Tagging का option आ रहा है न, इसको यहां से, देखो, Enable Auto Tagging है, हमें Auto Tagging Enable करनी है, और then हमें करना है Link Accounts, Link हो गया, ठीक है, अब हमारा Google Ads और Google AdWords Link हो गया, प्लस हमने Auto Tagging Enable कर दी, तो अब होगा क्या, जो भी Google Ads आप Run कर रहे होगे, उसका data आप अपने Google Analytics के अंदर देख सकते हो, ठीक है, यह एक बहुत जरूरी काम है, जो आपको हमेशा, हमेशा, हमेशा करना है, जब ही भी आप कोई भी नया Google Ad account बनाओ, तो उसको Google Analytics के साथ Link करना है, अब हमारा जो काम है, वो है, कि जो हमारा Google Tag Manager है, उसको अपनी website पे install करना है, और जैसे हम Tag Manager install कर देंगे, उसके बाद हम install करेंगे Google Analytics, और then हम Google Analytics और AdWords को integrate कर देंगे, और data देखेंगे हम फिर हम, कैसे दिखेगा वाँपे, देखो भी नहीं चला भी, एक और चीज़, अभी जैसे मैंने आपको बताया था कि tracking के दो option है हमारे पास, या तो हम directly Google Ads के through track कर सकते हैं, या हम use कर सकते हैं Google Analytics, हम Google Analytics को क्यों prefer करते हैं, हम Google Analytics को इसलिए prefer करते हैं, तो कि Google Analytics में हमारे पास options जादा है audience बनाने के लिए, जो remarketing की audience होती है न, वो बनाने के लिए मेरे पास options जादा है Google Analytics में, जबकि मेरे पास Google Ads में उतने remarketing audiences बनाने के option नहीं है, वहां बड़ी limited audiences हैं जो आप बना सकते हो, जबकि Google Analytics में आप बड़ी सारी audiences बना सकते हो, like based on कितना time वो आपके website पर रुक रहे हैं, based on कितने pages वो देख रहे हैं, sessions कितने हो रहे हैं, उनके कौन-कौन से page पर visit कर रहे हैं, कितना time लगा रहे हैं, यह सारे बड़ी सारी चीज़े हैं, जो कि Google Analytics में आपके पास मिल जाती हैं, बट Google Ads के अंदर वो option आपको नहीं मिलते हैं, इसलिए हम prefer करते हैं Google Analytics के थुरू ads run करना, not ads run करना, Google Analytics के थुरू audiences बनाना, तो for some reason यह website खुली ने ली, ओके, तो अब website चल चुकी है, तो अब हम plugin इंस्टॉल करेंगे, Google Tag Manager, तो मैं गया अपना plugins के अंदर, और add new किया मैंने, और हम यहां सर्च करेंगे Google Tag Manager, हमें यह वाला plugin इंस्टॉल करना है, Google Tag Manager for WordPress by Thomas Geiger, तो यह किया हमने इंस्टॉल, और इसे करना है हमें activate, ठीक है जी, एक्टिवेट हो गया, यह कह रहा है न, तो स्टार्ट यूजिंग Google Tag Manager, प्लीज एंटर योर GTM ID, तो आप इसे क्लिक करिए, अब यहां पर आपसे पूछ रहा है GTM ID, अब आपको यहां जाना है और यह जो GTM ID है, इसे आपको copy करना है, यह जो आपके Google Tag Manager में है न, इसे आप करोगे copy, और इसे करोगे आप यहां paste, और इसे कर दोगे codeless injection, और इसे कर दोगे save changes, हो गया, अब आप जाओ अपनी website पे, और इसे यहां से कर दो, Tag Manager को submit, publish और continue, Done, अब वापर जाओ workspace में, अब हमें बनाना है नया Tag, इसे यहां से dismiss कर देते हैं, जाब बनाएंगे हम नया Tag, ठीक है, तो आप करोगे add a new Tag, और इसे नाम लिखोगे, Google Analytics, ठीक है, Google Analytics, Tag Configuration, और यह पहला option ही आपके पास, Google Analytics, Universal Analytics, इसे करोगे click, और option है आपके पास, select setting variable, इसे click करो, और यहां पे करोगे new variable, और इसे कर दो, Google Analytics, और यहां click करो, और tracking ID पूछ रहा है, अब Google Analytics अकाउंट पे जाओ, और जाओ, प्रॉपर्टी सेटिंग्स पे, सॉरी, आप आओ यहां पे, tracking info पे, और tracking code पे, और यहां रहा है, tracking ID, इसको करो copy, और यहां कर दो, इसको paste, और इसको कर दो save, और यह trigger पे आओ, अब अगे trigger, और यह कर दो all pages, और इसे कर दो save, और इसे कर दो submit, इसे कर दो publish, और इसे कर दो continue, हो गया, अब अपनी website पे आओ, और इसे refresh करो, अब वापस आओ, tag manager पे, और यहां से करो preview, ठीक है, अब वापस अपनी website पे आओ, और इसे करो refresh, और वापस जाओ, यहां से preview हो रखा है, अब इसे करो control F5, hard refresh, अब देखो, यह नीचे कुछ window आ गई, अब देखो, tags fired on this page, Google Analytics, यहां पे Google Analytics का tag fire हुआ है, मतलब एगदम सही से काम कर रहा है, अब इसे कर दोगे, leave preview mode, और इसे कर दोगे, ok, तो आज हमने अभी क्या किया, हमने simple Google Analytics install किया, और Google Analytics को Google Ads के साथ integrate किया, right, अब अगला काम आपको क्या करना है, कि आप अपने conversion के data को किसके पास भेजना चाहते हो, Google Ads के पास, right, suppose करो, अब आप चाहते क्या हो, कि suppose करें, कि आपके website पे आपके कोई आपका lead बनता है, ठीक है, तो ये data किसके पास चला जाए, Google Ads के पास, कि भाईया, कौन सी Google Ads से ये lead generate हुई, ये data Google Ads के पास भी जाए, right, अभी तक हमने क्या किया है, हमने, सबसे पहला काम क्या किया है, हमने Google Tag Manager का account बनाया, ते दूसरा काम क्या किया हमने, Google Analytics account बनाया, तीसरा काम हमने क्या किया, हमने Google Analytics और Google Ads को integrate किया, चौथा काम हमने क्या किया, हमने auto tagging enable की, ताकि जो भी Google Ads का data है, वो हम Google Analytics के अंदर देख सके, right, ये हमने 4-5 काम किये, अब हमें 5-5 काम क्या करना है, या 6 काम क्या करना है, कि हम ये चाहते हैं, कि जैसे ही, suppose करो, आपके website पे आके कोई lead बनता है, आपके website पे आके कोई form submit करता है, तो आपके लिए वो क्या हो गया, आपके लिए वो हो गया conversion, right, आपके लिए वो हो गया conversion, अब आप चाहते क्या हो, कि ये जो conversion का data है, ये Google Ads के पास जाए, मतलब कौन सी Google Ads से ये lead generate हुई है, ये data Google Ads के पास पहुँचे, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमें करना पड़ेगा, conversion tracking, right, इसके लिए हमें करना पड़ेगा, conversion tracking, तो conversion tracking करने के लिए आपको क्या करना है, through Google Analytics, आपको सबसे पहले Google Analytics में बनाने है goals, right, आपको Google Analytics में बनाने है goals, और then वो goals जो हैं, वो आपको कहां भेजने हैं, वो goals आपको भेजने हैं Google Ads के अंदर, समझ गए, क्या करना है आपको, आपको Google Analytics के अंदर goals बनाने हैं, और वो goals आपको भेजने हैं Google Ads के अंदर, तो Google Analytics के अंदर goals बनाने के लिए आप आओगे admin के अंदर, then यहाँ पे आप देखो goals लिखा है, view के अंदर goals, तो आप ये goal select करोगे, और देन आप करोगे new goal, अब देन आप से Google पूछ रहा है, दो option दे रहा है, goal, एक तो दे रहा है goal setup में, एक है template, एक है custom, तो आप लेलोगे custom, और आप करोगे continue, और देन आप देदोगे goal का नाम, तो हम इसे लिख देते हैं, soft v2 lead gen, हमें track करना चाहते हैं, कि कौन हमारा lead बना, आप को ये 5 option दे रहा है, देखो कि किस type का goal आप track करना चाहते हो, क्या destination based goal track करना चाहते हो, destination based का मतलब होता है page based, URL based, किसी particular URL पे कोई गया, क्या आप ऐसा destination based goal track करना चाहते हो, या दूसरा option देता है duration based, क्या आप ऐसा goal track करना चाहते हो, कि आपकी website पे कोई 5 minute रुका, या 6 minute रुका, क्या आप ऐसा goal track करना चाहते हो, या तीसरा goal वो दे रहा है, कि क्या आप pages per session track करना चाहते हो, कि हर session में लोग कितने pages visit कर रहे हैं, कि किसी ने 5 page देखा, 3 page देखा, तो आप उस basis पे goal track करना चाहते हो, या आप event based goal track करना चाहते हो, या किसी ने video देखी, button click किया, क्या आप ऐसा goal track करना चाहते हो, या smart goals है, smart goals होते हैं, जो Google खुदी बनाता है, AdWords के data के लिए, क्या आप track करना चाहते हो, तो हम करना चाहते हैं, based, destination based goal, मतलब URL based goal, और then हम करेंगे continue, then वो Google आप से पूछ रहा है, कि ये, क्या destination है, right, तो हमारा destination क्या है, suppose करो, मैं क्या track करना चाहता हूँ, मैं track करना चाहता हूँ, कि, suppose करो, मैं अपने लिए goal क्या मान रहा हूँ, कि कोई भी अगर मेरा ये product देखे, या फिर ये छोड़ देते हैं, इसको हम करते है, add to cart, view cart, suppose मैं track करना चाहता हूँ, कि ये जो page है न, cart, इस पे कितने लोग आए, right, इस page पे कितने लोग आए, तो अगर अभी मैं, google analytics में जाऊं, अभी मैं कहां पे हूँ, cart page पे, right, तो मैं अपने लिए क्या goal मान रहा हूँ, या conversion मान रहा हूँ, for a second, कि कितने लोग इस cart page पे आए, ये मेरे लिए conversion है, और ये मैं data google को भेजना चाहता हूँ, right, ये देख रहे हूँ, आप या रहा है, cart page, ये data मैं google को भेजना चाहता हूँ, मैं इसे conversion मान रहा हूँ, right, तो मैं अब simple क्या करूँगा, destination में equal to का option आ रहा है, तो मैं यहाँ पे, इस cart को copy करते हैं एक बड़, cart, इसको किया paste, right, अभी हम value assign नहीं करते, और funnel भी assign नहीं करते, अभी हम simple कर देते हैं, इसको save, अब हमने goal बना लिया, हमने goal क्या बनाया है, कि कितने लोग मेरे इस page पे आएं हैं, वो data मुझे दिखेगा, कि भाईया, suppose करो इस page पे आए 50 लोग, तो मुझे दिखेगा कि भाईया, 50 लोग इस page पे आए, तो आपने 50 बार अपने goal अचीव किये, right, अब मैं कर क्या सकता हूँ, तो यह जो goal का data है, यह जो मेरे conversion का data है, यही data मैं Google के अंदर, Google Ads के अंदर, import कर सकता हूँ, ठीक है जी, यह जो data है न, goals का, conversion का, यह data मैं Google Ads के अंदर, import कर सकता हूँ, और then मैं वहाँ से देख सकता हूँ, कि मेरे किस ads से कितनी conversion आ रही है, बहुत easy, तो मैं simple अब क्या When Google Ads के अंदर, और मैं जाओंगा, tools and settings के अंदर, और, यहां मैं जाओंगा, conversions के अंदर, ठीक है, google Ads के अंदर, tools and settings के अंदर, और then मैं जाओंगा, conversions के अंदर, और आ रहा है, देखो, plus conversions, तो मैं इस plus conversions को क्लिक करूँगा, अब देखो, मेरे पास चार option आ रहे है, website, app, phone car, import, किस टाइब का conversion बना चुक हूं, मैं conversion बना चुका हूं? गूगल analityx के अधर. अभी बना ये था मैंने, इसे ही मैं import करना चाहता. मैं click करुगा important. जिस यहां कहां से import करना चाहते हो तो यहाँ पे देखो Google Analytics को option है तो मैंने select किया Google Analytics और मैंने किया continue अब देखो एक goal आ गया अभी जो बनाया था by default इसको ले लिया मैंने और इसको कर लिया मैंने import and continue और मैंने कर दिया इसको done अब देखो आ रहा है ना no recent conversion क्योंकि अभी कोई conversion हुई नी अब धीरे धीरे ये data क्या होता जाएगा update जैसे जैसे conversion होंगी ये data update होता रहेगा और मैं जबी भी कोई add run करूँगा तो मैं ये देख सकता हूँ किस add से मेरे पास कितनी conversion आई और उस हिसाब से मैं अपनी ads को change कर सकता हूँ ठीक है बहुत ही बहुत ही बहुत ही जादा simple है तो ये हमने किया क्या पांचे चीज़े की पहले tag manager बनाया google analytics बनाया देन हमने auto tagging enable की ताकि सारी add ए tag हों और सारा google ads का data में analytics में एक दम सही से देखता जाऊँ उसके लिए हमने analytics और google ads को integrate भी किया देन मैंने क्या किया google analytics के अंदर एक goal बनाया ताकि मैं ये track कर सकूँ कि मेरी conversion कितनी हो रही है देन ये data मुझे अपने google ads के अंदर भी देखना था तो मैंने क्या किया उस goal को google analytics के through google ads में जाके मैंने कर लिया import और वो data अब मैं google ads के अंदर देख सकता हूँ ठीक है बहुत ही बहुत ही बहुत ही जादा simple है तो आप आज इसकी एक बार practice करना और कल के lesson में हम फिर मिलेंगे किसी नई चीज के साथ plus इस पे मैं एक बार थोड़ा सा दुबारा आपको recap दे दूँगा in case किसी को doubts हो तो कल मैं दुबारा एक बार आपको recap दे दूँगा ताकि आपको doubts clear हो जाए ठीक है जी thank you so much